ओम शांति। परमपिता परमात्मा शिव की प्रिय संतानों को इस मकर संक्रांति के शुभ दिन की बहुत बहुत बधाई हो बधाई हो बधाई हो। जैसे कि हमारा ये भारतवर्ष कहते हैं अनेका अनेक त्योहारों को मनाने का एक यादगार भूमि है, जहाँ पर वर्ष में अनेका अनेक त्यौहार आते हैं और हर मानव आत्मा बड़े उमंग और उत्साह से उस त्यौहार को खुशी से अपने परिवार के साथ, अपने सर्व संबंधियों के साथ मिलकर बहुत आनंद का अनुभव करते हैं उसको मनाने में। लेकिन आज त्यौहार तो हम बहुत सारे मना रहे हैं और मनाते ही आ रहे हैं, लेकिन आज जितने भी त्यौहार हम मनाते हैं, आज उन सभी त्योहारों को मनाने में हर एक त्यौहार के पीछे कुछ ना कुछ रहस्य होता है और कुछ ना कुछ उन रहस्यों में हमारे स्वयं से जुड़े जीवन की भी कुछ गुह्य बातें होती हैं, जिसको आज हम नहीं समझते हैं, या यूँ कहें कि उधर कभी भी हमारा ध्यान नहीं जाता है कि जो त्यौहार हम मना रहे हैं या मनाने जा रहे हैं, आखिर वो हमारे जीवन में किस लिए, किस रूप से जुड़ा है। तो ऐसे ही आज का दिन इस विशेष मकर संक्रांति के त्यौहार का दिन है, जिसे आज सभी बड़े उमंग उत्साह से मना रहे हैं और प्रतिवर्ष मनाते भी आते हैं। लेकिन वास्तव में जो त्यौहार आज हम मना रहे हैं और इतने वर्षों से मनाते ही आ रहे हैं, तो कुछ तो इसका रहस्य होगा ना, और वो रहस्य भी क्या है? तो आज हम सभी सुनेंगे कि वास्तव में जो हम ये मकर संक्रांति नाम का ये त्यौहार मनाते हैं, तो इसका हमारे मानव जीवन से क्या संबंध है और क्यों हम प्रतिवर्ष ये त्यौहार मनाते हैं।
तो कहते हैं मकर संक्रांति का त्यौहार एक ऐसा त्यौहार है, एक ऐसा उत्सव है जिसके लिए कहते हैं कि इस दिन अनेक भक्त आत्माएँ, अनेक श्रद्धालु दूर दूर से अनेक नदियों में स्नान करने के लिए पहुंचते हैं। जबकि आप सभी को पता है कि ये जनवरी मास का त्यौहार होता है, चौदह जनवरी, और इस समय ठंड भी बहुत अच्छी होती है, लेकिन फिर भी वो सभी आत्माएँ दूर दूर से कुछ ना कुछ भावनाएँ अपने मन में रखकर, कुछ ना कुछ कामनाएँ अपने दिल में लेकर गंगा स्नान करने के लिए दूर दूर से पहुंचते हैं। तो आखिर भी इसका इतना महत्व क्यों है जो इतने दूर दूर से भक्त आत्माएँ अनेक नदियों में स्नान करने के लिए पहुंचते हैं और बहुत खुशी से, उमंग उत्साह से स्नान करते हैं और उसका आनंद भी लेते हैं। दिन दूर दूर से श्रद्धालु गंगा में स्नान करने के लिए पहुंचते हैं, क्योंकि इस दिन को शुभ दिन के रूप में लोग मनाते हैं और वो शुभ दिन को मनाने के लिए लोग बहुत सारी स्थूल परंपराओं को भी जीवन में अपनाते हैं। जैसे कि इस दिन लोग तिल का भी दान करते हैं, खिचड़ी का भी दान करते हैं। तो आखिर भी ये तिल और खिचड़ी का दान क्यों करते हैं? इन दोनों ही चीज़ों का इतना महत्व इस दिन क्यों होता है? तो आइए हम सभी जो इतने वर्ष से हम ये त्यौहार मनाते आ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है, लेकिन हम उसके रहस्य को नहीं जान पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं, तो आज आप सभी परमात्मा के बताए हुए ज्ञान के अनुसार इसका आध्यात्मिक रहस्य सुनेंगे कि वास्तव में ये त्यौहार हम क्यों मनाते हैं और इस त्यौहार को मनाने के पीछे इसका आध्यात्मिक रहस्य क्या है। तो कहते हैं ये समय ऐसा चल रहा है जिसको कलयुग का समय कहा जाता है।
तो कलयुग का समय अर्थात कहते इस सृष्टि के अंतिम का समय, अंतिम काल का समय। तो वो समय हमारा जो चल रहा है इस समय, जिसको इस सृष्टि के अंत का समय कहें, कलयुग कहें, तो परमात्मा कहते हैं बच्चे ये ऐसा समय है जिस समय आज मानव आत्माएँ जो सर्व गुणों से संपन्न आत्माएँ थीं, सर्व शक्तियों से संपन्न आत्माएँ थीं, लेकिन आज वो सर्व गुण, वो सर्व शक्तियाँ आत्माओं के अंदर से कहाँ चला गया? किस कारण से आज मानव अपनी मानवता से नीचे उतर गया? किस कारण से आज हमारा जीवन जो हम जी रहे हैं, चल रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं अंदर से हमें खालीपन महसूस होता रहता है। भौतिक चीज़ों से तो हम अपने को बहुत संपन्न महसूस करते हैं। हर आत्मा अपने सामर्थ्य के अनुसार अपने जीवन में संपन्नता का अनुभव करती हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं अंदर किसी ना किसी कोने में एक खालीपन की महसूसता जरूर होती है। तो वास्तव में वो क्या है, वो खालीपन क्या है और कैसे हम उसको अपने जीवन में फिर से लाएं? जैसे कि यह समय, कहते ये कलयुग का समय चल रहा है। कलयुग का समय माना ही कहते सृष्टि के लास्ट का समय। कलयुग अर्थात लास्ट का युग, क्योंकि चार युग हैं हमारे इस सृष्टि चक्र में, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और यह है कलयुग। तो कलयुग अर्थात सृष्टि के अंत काल का समय। तो वास्तव में कलयुग का अर्थ क्या है? तो कहते कलयुग माना ही कलह कलेश का युग। कलयुग माना ही एक काला युग है। कहते हैं ये समय कौन सा चल रहा है? कलयुग का समय। तो कलयुग का समय माना ही वो अंतिम समय चल रहा है, जिसके लिए कहते आज सारी मानवता क्या है? दुखी और अशांत है, क्योंकि कलयुग को कहते ही हैं कलह कलेश का युग। और यही कलह कलेश जो आज हमारे संबंध में है, हमारे परिवार में है और सारे समाज में फैला हुआ है, जिस कारण से आज सारी मानव जाति कहें, मानवता कहें, जिसके अंदर दुख और अशांति फैल चुकी है। लेकिन फिर भी इस दुख अशांति के जीवन में जीते हुए भी आज हर एक को किस चीज़ का इंतज़ार रहता है कि कहीं से जीवन में थोड़ी सुख शांति आ जाए, क्योंकि हर आत्मा आज क्या है, दुखी है, अशांत है, परेशान है और आज हर आत्मा को लगता है कहीं ना कहीं से हमें थोड़ी जीवन में शांति मिले, थोड़ा सुकून मिले। लेकिन वास्तव में वो कैसे मिलेगा? क्योंकि आज हर मानव आत्मा अपनी मानवता को ही भूल गया है। आज हर मानव आत्मा अपनी मानवता के शिखर से इतना नीचे उतर चुका है, जो वो चाहता तो है कि जीवन में हमें सुकून मिले, जीवन में खुशी आए, जीवन में हम भी आनंद का अनुभव करें, लेकिन फिर भी वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है। चाहता है जीवन में कुछ परिवर्तन हो, हर आत्मा को परिवर्तन का इंतज़ार है, लेकिन वो परिवर्तन भी कैसे आएगा? तो ऐसे समय पर स्वयं निराकार परम ज्योति परमात्मा, जो इस सृष्टि का दाता है, विधाता है, वरदाता है, ज्ञान का सागर है, पतित पावन है, ऐसे समय पर वो पवित्रता का सागर परमात्मा बाप गुप्त रूप में इस धरा पर आकर हम मानव आत्माओं को हमारे मानव जीवन का श्रेष्ठ महत्व बताते हैं कि वास्तव में हमारा मानव जीवन है क्या। क्योंकि आज वैसे भी लोग साधारण भाषा में कह देते हैं कि आज मानव जीवन क्या हो गया है, कहेंगे जानवरों से भी बदतर जीवन हो गया है। जिस मानव जीवन को कल तक हम कहते थे श्रेष्ठ जीवन है, मानव जीवन उत्तम जीवन माना जाता था, जिसके लिए कहते बड़े भाग्य मनुष्य तन पाए, लेकिन आज उसी मानव जीवन को लोग क्या कह रहे हैं कि मानव जीवन क्या हो गया है, कहेंगे जानवरों से भी बदतर जीवन हो गया है। तो आखिर भी ये मानव जीवन हमारा जानवरों से भी बदतर कैसे हो गया?
किसने बना दिया? किस कारण से हो गया? तो कोई ना कोई तो कारण होगा ना, जो आज हमारा मानव जीवन इतना नीचे उतर चुका है और हम स्वयं इस जीवन को जीने में खुशी का अनुभव नहीं कर पा रहे हैं। तो वास्तव में इसका कारण है स्वयं के अंदर के जो विचार हैं, जिन विचारों के आधार से हमारे जीवन में कर्म होता है और वही कर्म हमारे श्रेष्ठ संस्कारों में परिवर्तन होना कहें या फिर जैसा कर्म वैसा संस्कार कहें, तो उसका मूल कारण है हमारे अंदर के विचार। तो आज मानव जीवन के विचार कैसे हो गए हैं? कहीं ना कहीं कहेंगे क्या करें, हमारे अंदर व्यर्थ विचार बहुत चलते हैं, क्या करें, हमारे अंदर अशुद्ध संकल्प बहुत चलते हैं। तो आखिर भी इसका कारण क्या है? तो परमात्मा कहते क्योंकि ये समय ऐसा चल रहा है, इसलिए इस समय के अनुसार आज हमारे विचारों में भी इतनी गिरावट आ गई है। तो ऐसे समय पर वो परमात्मा पिता, जिसको हम ईश्वर, गॉड, अल्लाह कहकर याद करते हैं, वो कलयुग के अंत और सतयुग के आदि के कहते एक समय है जिसको संगम का समय कहते हैं। ऐसे समय पर परमात्मा इस धरा पर आकर हम आत्माओं को श्रेष्ठ कर्म करने की शिक्षा देते हैं, श्रेष्ठ भाग्य बनाने की शिक्षा दे रहे हैं, जिसको ही परमात्मा कहते हैं पुरुषोत्तम संगम युग। तो पुरुषोत्तम संगम युग माना ही क्या? तो कहते पुरुषोत्तम संगम युग माना ही पुरुषों से भी उत्तम, पुरुष अर्थात आत्मा, तो पुरुषों से भी उत्तम श्रेष्ठ श्रेष्ठ भाग्य बनाने का परमात्मा ने हम बच्चों को ये सुनहरा समय दिया है, जिस समय का हम सभी बहुत समय से इंतजार कर रहे थे। पुरुषोत्तम मास हम बहुत समय से मनाते आ रहे हैं, जिसके लिए कहते हैं कि हर तीन वर्ष के बाद एक बार ये मास आता है, जिसका लोग बहुत महत्व भी रखते हैं और उस महत्व के साथ बहुत सारी नियम धारणाओं को भी जीवन में अपनाकर उस मास को पूरा करते हैं। तो आखिर भी पुरुषोत्तम मास का इतना महत्व क्यों है?
तो परमात्मा ने बताया कि जब परमात्मा इस धरा पर आता है तो वो आकर हम सभी को जो श्रेष्ठ से श्रेष्ठ कर्म करने की शिक्षा देता है, तो वो शिक्षा का समय ही होता है पुरुषोत्तम युग। तो दुनिया में लोग पुरुषोत्तम मास मनाते हैं और आज परमात्मा ने हम बच्चों के लिए पुरुषोत्तम युग हमारे सामने रखा है। तो वो मास तो हम बहुत जल्दी मना कर पूरा कर लेते हैं, लेकिन इस पुरुषोत्तम युग में परमात्मा कहते बच्चे जितना चाहो तुम अपना श्रेष्ठ भाग्य बना सकते हो, क्योंकि ये पुरुषोत्तम संगम युग परमात्मा कहते बच्चे ये एक बैंक के समान है। जैसे जीवन में भी लोग कमाई करते हैं, भविष्य के लिए सेविंग भी करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि आगे हमारा जीवन सरल हो जाए, सहज हो जाए। तो ऐसे परमात्मा ने भी हम बच्चों को हमारे आगे के भविष्य को श्रेष्ठ बनाने के लिए, श्रेष्ठ भविष्य निर्माण करने के लिए ये पुरुषोत्तम संगम युग का समय दिया है। तो उस बैंक में तो हम क्या जमा करते हैं? वो स्थूल धन जमा करते हैं, जिसको हम कहें विनाशी धन है, आज है कल नहीं होगा। लेकिन परमात्मा ने जिस बैंक का निर्माण हम बच्चों के लिए किया है उसको कहते हैं अविनाशी बैंक। और इस अविनाशी बैंक में हम जमा भी क्या करते हैं? अपना अविनाशी खजाना। और वो अविनाशी खजाना क्या है? हमारे श्रेष्ठ संकल्प का खजाना, हमारे श्रेष्ठ कर्म का खजाना, हमारे श्रेष्ठ विचारों का खजाना। तो परमात्मा ने कहा ऐसे समय पर हम इस अविनाशी बैंक में क्या जमा करते हैं? अपना सर्व अविनाशी खजाना, अपने संग-, श्रेष्ठ संकल्प का खजाना, श्रेष्ठ कर्म का खजाना जमा करते हैं, जो सदा हमारे साथ जाने वाला होता है, जो आत्मा का खजाना है, जो अविनाशी आत्मा के साथ अविनाशी रूप में सदा साथ चलता है। तो पुरुषोत्तम मास में लोग और क्या करते हैं? स्नान तो करने जाते ही हैं, लेकिन साथ-साथ कुछ दान पुण्य भी करते हैं। सोचते दान पुण्य करेंगे तो आगे के लिए कुछ हमारा श्रेष्ठ भाग्य बनेगा।
और आज के दिन भी जिसको हम मकर संक्रांति के रूप में मना रहे हैं, तो इस दिन भी लोग दान की प्रथा को बहुत महत्व देते हैं। और दान भी क्या करते हैं? तिल का दान करेंगे, खिचड़ी का दान करेंगे। तो वास्तव में ये तिल और खिचड़ी का जो दान करते हैं, इसका भाव क्या है? तो परमात्मा ने बताया कि मनुष्य के जो संस्कार हैं वर्तमान समय, वो सब कैसे संस्कार हो गए हैं? तो कहते आसुरी संस्कार हो गए हैं। जो कल तक कहते थे दैवी संस्कार था, आज उन दैवी संस्कारों के बजाय आज आसुरी संस्कारों का मिलावट हो चुका है। अर्थात उसके संस्कार कैसे हो गए हैं? बिल्कुल जैसे खिचड़ी के समान। हम्म, जैसे खिचड़ी में भी सब चीज़ मिला हुआ होता है ना, तो ऐसे ही आज उन अनेका अनेक आसुरी संस्कारों के मिलावट के कारण आज खिचड़ी दान करने की प्रथा है। तो कहते हैं इस दिन खिचड़ी और तिल का दान करते हैं। इसका भाव यह है कि मनुष्यों के संस्कारों में आज अनेका अनेक आसुरी संस्कारों की भी मिलावट हो गई है, जिन्हें परिवर्तन करके अब दिव्य संस्कार हमें बनाना है। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक मनुष्य को ईर्ष्या, द्वेष, नफरत के संस्कार जो उनके जीवन में बिल्कुल भर चुका है, अब परमात्मा कहते बच्चे इन संस्कारों का दान दो। तो परमात्मा ने तो कहा था अपने अंदर के इन आसुरी संस्कारों का दान देना है, लेकिन उसके यादगार त्यौहार के रूप में जो आज हम ये मना रहे हैं, उसमें हम किसका दान कर रहे हैं? तिल का दान कर रहे हैं। तो तिल का दान क्यों करते हैं? तो परमात्मा ने कहा बच्चे तुम्हारे अंदर जो तिल के समान सूक्ष्म रूप से बुराइयां अंदर बस गई हैं, विकार अंदर बस गए हैं, जिसको तुम चाहकर भी अपने अंदर से बाहर नहीं निकाल पा रहे हो, तो ऐसे समय पर परमात्मा आकर कहते बच्चे जितना तुम परमात्मा के श्रेष्ठ ज्ञान को जीवन में अपनाएंगे, परमात्मा की याद में रहने का निरंतर प्रयास करेंगे तो हमारे अंदर के जो ये सूक्ष्म बुराइयां हैं, तिल के समान जो बुराइयां हैं, वो भी धीरे-धीरे हमारे जीवन से दूर होने लगेगा। और यही मानव जीवन हमारा देवतुल्य जीवन बन जाएगा और यही मानव जीवन हमारा श्रेष्ठ जीवन बन जाएगा। तो अभी हम सुनेंगे कि वास्तव में जो ये त्यौहार हम मनाते हैं तो इसमें अनेक चीज़ों का जो महत्व है, जिसमें सबसे पहले कहते स्नान का बहुत महत्व होता है। और वो स्नान भी कौन सा स्नान, तो कहते जो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करते हैं, उस स्नान का बहुत महत्व मानते हैं। कहेंगे सूर्य भी उदय ना हो और उससे पहले स्नान कर लें तो वह स्नान फलीभूत हो जाता है, वो वरदानी समय माना जाता है। तो परमात्मा की याद के लिए भी, परमात्मा के वरदानों को प्राप्त करने के लिए भी जो उन्होंने समय बताया है वो भी ब्रह्म मुहूर्त का समय है। जिस ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जब हम उस परम ज्योति, परम पिता, ज्ञान के सागर परमात्मा को याद करते हैं तो उसके ज्ञान के शीतल झरनों से हमारी आत्मा के अंदर के जन्म जन्मांतर के जो पाप कर्म हैं, जन्म जन्मांतर के जो मैल चढ़े हुए हैं बुराइयों के, विकारों के, वो भी सब साफ होते जाते हैं। और हम आत्मा स्वयं को वरदानों से भरपूर अनुभव करते हैं। फिर कहते इस दिन तिल भी जरूर खाना चाहिए। तो तिल भी जरूर खाना चाहिए, तो आखिर तिल का ही इतना महत्व क्यों देते हैं? तो कहते तिल जो है अकेला नहीं खाया जा सकता, तिल को आप ऐसे ही नहीं खा सकते, अगर ऐसे ही खाएंगे तो वो कड़वा लगता है। तो इसलिए तिल के लड्डू को जब भी बनाते हैं तो किस में बनाते हैं? गुड़ में बनाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं बच्चे, वास्तव में तिल और गुड़ जब आपस में मिलता है तो उसमें एक मिठास आ जाती है। भले तिल का ओरिजिनल गुण कड़वापन है, लेकिन जब वो गुड़ के संपर्क में आता है तो उसके अंदर मिठास आ जाती है। तो ऐसे ही जब हम आत्माएं उस परम ज्योति परमात्मा को पहचान कर स्वयं को उनकी संतान के रूप में अनुभव करने लगते हैं और उनके गुणों को अपने जीवन में अपनाने का प्रयास करने लगते हैं, तो हमारे जीवन से भी कड़वापन धीरे-धीरे मिटता जाता है और गुड़ के समान हमारा जीवन भी मीठा होने लगता है। आगे इस दिन का महत्व कहते हैं, इस दिन लोग पतंग भी बहुत उड़ाते हैं। तो वास्तव में पतंग क्यों उड़ाते हैं, इसका क्या आध्यात्मिक रहस्य है, क्यों पतंग उड़ाते हैं? तो कहते पतंग क्या होता है, हल्का होता है, उसको जितना ऊंचाई देना चाहो दे सकते हो। तो ऐसे परमात्मा भी कहते बच्चे तुम आत्मा भी कौन हो, बिल्कुल सूक्ष्म ज्योति बिंदु स्वरूप हो। तुम्हारा स्वरूप भी बिल्कुल लाइट का स्वरूप है, हल्का स्वरूप है। लेकिन आज हम देह अभिमान में रहने के कारण, देहभान में रहने के कारण अपने को भारी महसूस करते हैं, अपने जीवन को बोझिल महसूस करते हैं। तो परमात्मा कहते बच्चे जितना स्वयं को आप एक श्रेष्ठ दिव्य स्वरूप आत्मा के रूप में अनुभव करेंगे, इस देह भान से अपने आप को न्यारा करते जाएंगे, तो ऑटोमेटिक आपके जीवन में, आपके संस्कारों में, आपके व्यवहार में, आपके कर्म में हल्कापन आता जाएगा। तो सोचिए कितनी विधि विधान से हम इस त्यौहार को कितने वर्षों से मनाते आ रहे थे, लेकिन वास्तव में इसका आध्यात्मिक रहस्य हमारे जीवन से क्या जुड़ा हुआ था ये हम सबको मालूम नहीं था। जो परमात्मा ने आकर बहुत सरल और सहज करके हम सबको सुनाया है। तो ऐसे विशेष त्यौहार के को विशेष रूप से हम सभी ने मनाया भी और मनाते भी आ रहे हैं।
तो आगे भी मनाते ही रहेंगे। तो वैसे तो इस त्यौहार को हम बहुत समय से मनाते आ रहे हैं और आज भी मनाया है, लेकिन यदि इस पर्व को इस विधि से मनाएं तो और भी हमें इस त्यौहार को मनाने में खुशी, आनंद और एकजुटता का अनुभव होगा कि कैसे हम सभी एकजुट होकर एक स्नेह के सूत्र में बंधकर उमंग से, खुशी से इस त्यौहार को मनाते रहें और अनेक आत्माओं को भी श्रेष्ठ वाइब्रेशन देते रहें। अनेक आत्माओं को भी इस त्यौहार को इस श्रेष्ठ विधि से मनाने की शिक्षा देते रहें। यही हमारी शुभकामनाएं हैं। तो आप सबको इस महान पर्व मकर संक्रांति की फिर से बहुत बहुत बधाई हो, शुभकामनाएं हो, बधाई हो। ओम शांति।